Hello bhai, मैं हूं Sonu Kumar. तो आज हम बात करेंगे इस गाड़ी के बारे में जो आप देख सकते हो Creta sx दो दो हज़ार सोलह की मॉडल है। तो चलिए देखते हैं इसे, और सबसे पहले हम बात करते हैं इसकी हेडलाइट्स यूनिट पे। तो इसमें आपको ऑफ़र की जाती थी प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स जो इंडिकेटर के साथ आती थी, और इसमें आपको एलईडी डीआरएल्स भी मिल जाते थे। और नीचे हम देखते हैं तो यहाँ पे आपको बड़ी सी एक फॉग लैम्प मिल, मिल जाती थी जो गाड़ी में स्टॉक लगी हुई आती थी। फ्रंट से गाड़ी की लुक पूरी प्रॉपर एसयूवी वाली आ रही है। ग्रिल आपको क्रोम वर्क में मिल जाएगी और साथ ही यहाँ बड़ा सा Hyundai की लोगों के साथ। नीचे एयर इनटेक के लिए स्पेस थोड़ा सा ज़्यादा है जो कि देखने में भी अच्छा लग रहा है। अब हम बात कर लेते हैं गाड़ी की ग्राउंड क्लियरेंस के बारे में। तो यहाँ गाड़ी में आपको मिल रही है 200 सौ mm की ग्राउंड क्लियरेंस जो कि इंडियन रोड के हिसाब से काफ़ी है। टायर प्रोफाइल की बात करें तो गाड़ी में आपको साइज़ मिली 205, 65, R16, R16 tyres मिलती है आपको इस गाड़ी में। और अब जो Creta अभी है जो आ रही है उसमें आपको आर सेवनटीन की डायमंड कट अलॉय व्हील मिल रही है। ये जो आप अलॉय देख रहे हो ये गाड़ी में स्टॉक लगी हुई आती है, ये Hyundai की तरफ से इसी तरह लगी हुई आती है। अगर मैं साइड लुक की गाड़ी की बात करूँ तो बहुत ही ज़्यादा तगड़ी लगती है। यहाँ पे आपको एलईडी टर्निंग लाइट के साथ ओ आर भी मिल जाती है जो साइज़ में भी काफ़ी बड़ी है। यहाँ पे एक रिक्वेस्ट सेंसर भी आपको मिल जाती है जो कि गाड़ी को ओपन करने के लिए काम करती है। अगर आप सोच रहे होंगे कि को पायलट की साइड भी आपको रिक्वेस्ट सेंसर मिलेगी तो ऐसा नहीं है। डोर हैंडल से भी बॉडी कलर में ही आते हैं, बट ये जो आप देख रहे हैं क्रोम एसेसरीज का पार्ट है। और ऊपर में ग्रे कलर का आपको रूफ रेल्स मिल जाएंगी जो कि अच्छी लुक देती है गाड़ी को। और अब हम चलते हैं पीछे की ओर। तो पीछे से गाड़ी कुछ ऐसी दिखती है। सेफ्टी के तौर पे यहाँ पे आपको रिवर्स कैमरा मिलती है। यहाँ पे डिफॉगर और वाइपर दोनों ही अवेलेबल है। एस एक्स की बेजिंग मिल जाएगी और यहाँ पे सी आर डी की बेजिंग भी मिल जाएगी, जिसकी मतलब ये है कि ये डीजल इंजन की गाड़ी है। और अगर, अगर आपकी नज़र रिफ्लेक्टर पे जा रही है तो ये एसेसरीज़ की पार्ट है। पीछे आपको चार पार्किंग सेंसर्स मिल जाएंगे जो कि सेफ्टी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब मैं थोड़ा लेफ्ट साइड का भी लुक दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पे आपको शार्क फिन एंटीना भी मिल जाती है जो कि गाड़ी को और भी ज़्यादा पीछे से स्पॉटी लुक दे रही है। एक्सटीरियर लुक की तो काफ़ी बातें हो गई, अब हम चलते हैं इसके इंटीरियर को भी देख लेते हैं। ये गाड़ी जो है वो एक प्रीमियम एसयूवी में आती है। इंटीरियर में जो आप डुअल टोन का यूज़ कर देख रहे हैं वो गाड़ी को और भी ज़्यादा अंदर से प्रीमियम बना देती है। बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम लगती है, बहुत प्रीमियम फील देती है आपको। जितनी अच्छी ये बाहर से लुक में है उतनी ही अच्छी ये इसकी इंटीरियर भी है और मस्त कॉम्बिनेशन आपको दिखेगा इसके अंदर। यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट फीचर्स की मैं बात कर लूँ तो ड्राइवर सीट को आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हो। यहाँ दो एडजस्टमेंट यहाँ पे मिल जाएंगे और एक एडजस्टमेंट आपको आगे की ओर ऑफर की गई है।
इस साइड से जो वो वो साइड तक बहुत ही अच्छी कॉम्बिनेशन, जो कलर की कॉम्बिनेशन है वो बहुत ही अच्छी लग रही है। दोनों कलर का कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा है। यहाँ पे सेवन इंचज़ की टच स्क्रीन डिस्प्ले मिल जाती है। स्टीयरिंग की बात करें तो सेंटर में आपको Hyundai की लोगो मिलती है। इसमें आपको डी कट स्टीयरिंग ऑफर नहीं किए जाते थे पहले। लेफ्ट साइड में आपको कुछ टेलीफोनिक कंट्रोल्स मिल जाते हैं और राइट साइड में एमआईडी कंट्रोल्स मिल जाते हैं। यहाँ पे हेडलाइट्स कंट्रोल और इस साइड पे वाइपर्स कंट्रोल्स। इस वेरिएंट में आपको ऑटोमेटिक एसी भी मिलती है, जो ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल एसी है, मतलब वो ऑटो काम करती है। सिक्स स्पीड मैनुअल गियर की बॉक्स के साथ रिवर्स गियर पे कैमरा अपने आप ऑन हो जाती है। यहाँ पे टू डिफरेंट साइज के कप होल्डर्स हैं। आर्म रेस्ट भी ये वेरिएंट में मिल जाती थी, बट ये एडजस्टेबल नहीं है, बस थोड़ा सा इसके नीचे स्पेस कुछ रखने के लिए स्पेस प्रोवाइड की गई है। और यहाँ पे देखते हैं तो एक ऑक्स, यूएसबी और एक चार्जिंग सॉकेट भी है। ये day and night manually adjustable IRVM। यहाँ पे sunshade with ticket holders, co pilot के side sunshade with vanity mirrors. यहाँ पे cabin lamp with white colours और ये जो सनग्लास होल्डर है वो भी काफ़ी अच्छे फीचर्स में आ गए हैं, आजकल बहुत से गाड़ियों में आ रहे हैं। अब हम बात कर लेते हैं इसकी कीज़ के बारे में। तो अभी जो बाकी Hyundai की गाड़ियाँ में कीज़ आ रही है वही कीज़ इस गाड़ी में भी है। थिन बटन के साथ आपको ऑफर किए जाते हैं, लॉक, अनलॉक और बूट ओपनर बटन। अब नज़र डालते हैं इसकी एमआईडी पे। तो ऐसी कुछ इसकी एमआईडी मिलती है। गाड़ी को ऑन करके देख लेते हैं। इसमें जो स्टार्ट और स्टॉप बटन दिया गया है वो ये साइड है। तो अब स्टार्ट करके देख लेते हैं। तो लेफ़्ट साइड में आपको आरपीएम और राइट साइड में आपको स्पीडोमीटर मिल जाती है। गाड़ी की सारी इंडिकेशन आपको यहीं पे मिल जाएगी। आरपीएम मीटर में 6000 आरपीएम मैक्स और जो स्पीडोमीटर में है 220 किलोमीटर पर आवर की लास्ट स्पीड इसमें है। गाड़ी में आपको चार पावर विंडो मिलते हैं। Electrically adjustable and auto foldable ORVM option भी मिल जाता है। चारों डोर्स पे बोतल होल्डर और डोर पॉकेट्स भी मिलते हैं, जो मैक्सिमम वन लीटर तक की बोतल को अच्छे से कैरी कर सकते हैं। फोर हेडरेस्ट भी आपको इस गाड़ी में एडजस्टेबल मिल जाते हैं, जो कि आप अपने हाइट के अकॉर्डिंग आराम से एडजस्ट कर सकते हैं, जो कि एक सेफ्टी को लेकर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। यहाँ पे आपको एक डिजिटल वॉच भी मिल जाता है। गाड़ी में आपको दो ट्विटर्स मिलेंगे, वो एक राइट कॉर्नर में, एक लेफ्ट कॉर्नर में। चार स्पीकर है चारों डोर्स पे। साउंड क्वालिटी गाड़ी की डिसेंट है, सुनने लायक है। और अगर आप एमआईडी के पास कि, किसी भी तरह का बटन को ढूंढोगे तो आपको वहाँ पे कोई भी बटन नहीं मिलेगी। एमआईडी कंट्रोल्स बटन आपको सारे स्टीयरिंग पे ही मिल जाते हैं, जिसे आप यूज़ करके सारी इंफॉर्मेशन देख सकते हो। इसमें आपको क्रूज़ कंट्रोल नहीं मिलती थी।
अभी वाली Creta में जो है आप क्रूज कंट्रोल आने लगी है, जो कि एक अच्छी फीचर्स है। अब हम सेकेंड रो की ओर चलते हैं। आगे की केबिन तो देख ली, अब पीछे की भी देख लेते हैं। यहाँ पे भी आपको केबिन लैंप वाइट कलर में मिल जाते हैं। पीछे से फ्रंट केबिन कुछ ऐसी दिखती है। डोर ओपनर भी चारों आपको सेम ही मिलेंगे, जिस तरह आगे की केबिन में उस तरह पीछे भी है। कलर आपको सिल्वर कलर टोन में मिल जाएगा। ये डोर पे बोतल होल्डर, यहाँ यहाँ भी आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट ऑफर किए जा रहे हैं। और एक कंफर्ट की बात करें यहाँ पे जो पीछे वाले पैसेंजर के लिए है, वो ये है कि यहाँ पे भी आपको आर्म रेस्ट मिल जाती है, जिसकी फिटिंग की क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। इतनी पुरानी गाड़ी फिर भी अभी तक फिटिंग जो है क्वालिटी की बहुत अच्छी है। साथ में दो डिफरेंट कप साइज के होल्डर्स भी मिल जाते हैं। पीछे वाले पैसेंजर के लिए दो एडजस्टेबल एसी वेंट्स भी दिए गए हैं यहाँ पे, और एक 12 वोल्ट की चार्जिंग सॉकेट भी मिल जाती है। तो ये थी इसकी रेयर केबिन जो Hyundai की तरफ से 2016 Creta model CRDI में आपको मिलती थी। अभी की जो Creta आ रही है वो टोटली डिफरेंट है, बिल्कुल ही फ्यूचरिस्टिक, एकदम सारे फीचर्स उसमें भर भर के आ रहे हैं। एक बार आप इसकी लाइट्स जलती हुई देख लो। ये है इसकी हेडलैम्प्स। अब मैं दिखाता हूँ इसकी टेल लैम्प्स, जो मुझे सबसे अच्छी लगी वो चीज़ ये है। कैमरा में शायद उतना अच्छा सा कैप्चर नहीं हो पा रहा, तो रियली में ये बहुत ही अच्छी लग रही है। टेल लैम्प आपको गाड़ी में सारे हेलोजन ही मिलते थे, इसके सारे वेरिएंट में आपको हेलोजन ही ऑफर किया जाता था, एलईडी का कोई ऑप्शन नहीं मिलती थी। अभी की जो 2022 में जो Creta आ रही है उसकी हेडलैम्प की कोई बात ही नहीं, कितनी तगड़ी हेडलैम्प जो अभी आ रही है वो फुल्ली एलईडी। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, thank you so much.